जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का gen z learning guru ji platform में। तो आज की जो प्रैक्टिस सेट होगी bihar police से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट है। जितने भी अभ्यर्थी bihar police की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज की जो प्रैक्टिस सेट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग bihar police बनना, bihar police में भर्ती लेना चाहते हैं, अगर आप लोग इसका सपना साकार करना चाहते हैं तो इस प्रैक्टिस सेट को जरूर देखिएगा और जितना हो सके आपके पास जो ग्रुप होंगे उसमें शेयर कर दीजिएगा। पूरा लेक्चर को देखिएगा, जितना हो सके आप comment कीजिएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा। ओके, और डेली आप लोग को दोपहर में इस जो प्रैक्टिस सेट होंगे bihar police का आप लोग को मिलेंगे, तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो देखिए पहला प्रश्न, बहुत पहला प्रश्न धांसू प्रश्न है bihar police के लिए। तो देखिए यहाँ पे जो पहला प्रश्न कर है कि शिवालिका की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है। बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो शिवालिका की जो पहाड़ियां है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। यहाँ पे जो देखें तो ए विकल्प जो हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। कहाँ पे स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है शिवालिका की पहाड़ियां। ओके, इसके बाद देखिए, इसके बाद दूसरे नंबर प्रश्नों को देखिए। यहाँ पे जो दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला अंतराग अंतराग्रहिक अभियान था। बहुत अच्छा सा ये प्रश्न है, सुंदर सा प्रश्न है। तो मंगलायन मिशन, ये दूसरा जो विकल्प हो रहा है दोस्तों, दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अंतर्ग्राहिक अभियान जो था भारत का पहला, वह था मंगलायन मिशन। ओके, इसके बाद देखिए तीसरे प्रश्न को। तीसरा जो प्रश्न है कि पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों नहीं होता है। पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों नहीं होता है? क्योंकि गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण जो है पृथ्वी का अपना वायुमंडल नहीं होता है। तो इसलिए यहाँ पे जो तीसरा विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए चौथा प्रश्न को। यहाँ पे जो चौथा प्रश्न है कि प्रेरक के कौशल मस्तिष्क के कौन से भाग के साथ संबंधित है। जो प्रेरक कौशल जो मस्तिष्क है ये कौन से भाग से रिलेटेड है, प्रश्न में ये पूछना चाह रहा है। तो यहाँ पे बात करें पहला विकल्प ललाट भाग से रिलेटेड है, ललाट भाग से संबंधित है। तो यहाँ पे विकल्प जो पहला हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए पांचवा प्रश्न को। यहाँ पे जो पांचवा प्रश्न है कि प्रोटोजोआ के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद होता है। सुंदर सा प्रश्न है ये। तो एमलेस, एमिलेस जो है इसे जरूर याद कीजिएगा। ये जो एमिलेस है ये जो है प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद होता है। तो यहाँ पे विकल्प जो चौथा हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। इसके बाद देखिए सिक्स छह नंबर प्रश्न को। छह जो प्रश्न है कि तरल पदार्थ के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है। सुंदर सा प्रश्न है। तो तापमान जो है इसका नियत रहता है। तो यहाँ पे जो तीसरा विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। तरल पदार्थ के क्वथनांक पर जो है उसका तापमान नियत रहता है। तो या इस विकल्प को जरूर याद करिएगा।
इसके बाद देखिए सेवन प्रश्न को कि वातावरण का वह स्तर जो इलेक्ट्रॉन्स और धनात्मक आयन के कुछ अंशों के मिश्रण से बना होता है उसे क्या कहते हैं। सुंदर सा प्रश्न है, उसे आयनोस्फीयर के नाम से जानते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो दूसरा विकल्प हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे जो आठ प्रश्न है कि विद्युत प्रतिरोध को मापने की इकाई क्या है, मतलब विद्युत प्रतिरोध को किससे मापा जाता है। तो विद्युत प्रतिरोध को जो है ओम होता है, इसका एसआई जो मात्रक होता है ओम, इसको इस तरह से सूचित किया जाता है। संकेत देखिएगा ना आप लोग तो इस तरह से आप लोग को मिलेगा। तो ओम होता है विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक। अगला प्रश्न देखिए नौ प्रश्न, बहुत सुंदर सा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट भी प्रश्न है कि प्रश्न काल के बाद लोकसभा के किसी सदस्य द्वारा जनता के महत्व के किसी निश्चित विषय पर विचार विमर्श हेतु कार्यकारी का ध्यान आकर्षण रखा गया प्रस्ताव जो है वह क्या कहलाता है। बहुत सुंदर सा प्रश्न है दोस्तों bihar police के लिए। तो स्थगन प्रस्ताव उसे कहा जाता है। यहाँ पे जो तीसरा विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए दस नंबर प्रश्न को देखिए। दस नंबर जो प्रश्न है कि मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो मूल्य स्थिरता के साथ आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना, मूल्य स्थिरता के साथ आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना। तो यहाँ पे जो तीसरा विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह प्रश्न को, ग्यारह जो प्रश्न है कि ये वह एकमात्र वायसराय कौन थे जिनकी भारत में हत्या हुई थी। सुंदर सा प्रश्न है ये भी। तो उस वायसराय का जब नाम था लॉर्ड मेयो था। यहाँ पे जो चौथा विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। उस वायसराय का क्या नाम था? लॉर्ड मेयो, जिनको, जिनकी जो मृत्यु हुई थी भारत में हुई थी। अगला प्रश्न देखिए बारह, यहाँ पे जो बारह प्रश्न है कि भारत में वित्तीय नीति का प्रमुख उद्देश्य कौन सा नहीं है। सुंदर सा प्रश्न ये भी है। तो भारत में वित्तीय नीति का मुख्य उद्देश्य जो है अर्थव्यवस्था में तरलता को बढ़ाना। यहाँ पे जो राइट आंसर पहला हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए तेरह जो प्रश्न है कि थियोसोफिकल सोसाइटी के संपादक कौन थे। तो यहाँ पे बात करें एनी बेसेंट, जो यहाँ पे तीसरा विकल्प जो हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। एनी बेसेंट होंगे थियोसोफिकल सोसाइटी के। माफ कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे जो एनी बेसेंट है ये नहीं है, मैडम वालात्स्की होंगे। थियोसो, थियोसोफिकल सोसाइटी के संपादक जो हो जाएंगे मैडम वालात्स्की। ओके, यहाँ पे दूसरा विकल्प जो है बिल्कुल सही हो रहा है। तो कभी-कभी ध्यान भटक जाती है जिसकी वजह से जो है आंसर गलत हम लोग कर देते हैं। तो इसलिए आप लोग ध्यान, परीक्षा में आप लोग को ध्यान अच्छे से रखना है, अच्छे तरीका से जो है टिक करना है प्रश्नों को। ओके, अगले प्रश्नों को देखिए, चौदह प्रश्न को। चौदह जो प्रश्न है कि भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? तो यहाँ पे बात करें एच एस जॉ मोनिक शाह, मोनिक जो शाह जो थे, आप लोग जरूर शॉर्ट नाम याद कीजिएगा, मोनिक शाह जो थे ये भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे। अगला प्रश्न देखिए, पंद्रह प्रश्न है कि धरती सभी के लालच के लिए नहीं बल्कि सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध कराती है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो ये कथन जो है महात्मा गांधी के द्वारा कहा गया है। यहाँ पे दो जो विकल्प बी हो रहा है, दूसरा ये सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखा जाए, सोलह नंबर जो प्रश्न है कि स्वास्थ्य को संकट में डालने वाला सबसे गंभीर वायु प्रदूषक कौन सा है? तो स्वास्थ्य को सबसे संकट में डालने वाला सबसे गंभीर जो वायु प्रदूषक है वह सल्फर डाइऑक्साइड SO2, जरूर याद करिएगा सल्फर डाइऑक्साइड। क्लियर। अगला प्रश्न देखिए, सत्रह जो प्रश्न है कि गहरे समुद्र के गोताखोरों की ऑक्सीजन आपूर्ति में हीलियम मिलाई जाती है, क्यों ऐसा मिलाई जाती है, क्यों क्यों यहाँ पे बात करना है। तो यहाँ पे अगर देखें तो राइट आंसर यहाँ पे जो चौथा हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि यह उच्च दाब पर नाइट्रोजन की अपेक्षा खून में कम घुलनशील होती है, जिसकी वजह से गहरे समुद्र में गोताखोरों में ऑक्सीजन की आपूर्ति में हीलियम को मिलाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखा जाए तो अठारह जो प्रश्न है कि टेरिलीन, एथिलीन और गैलकोल ये किस अम्ल का संघनन बहुलक होते हैं? तो ये जो होते हैं टेरेफ्थेलिक अम्ल, टेरेपथेलिक अम्ल के जो है ये बहुलक होते हैं, संघनन बहुलक होते हैं। तो विकल्प यहाँ पे चौथा सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए, उन्नीस जो प्रश्न है कि भारतीय महासागर में सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? भारतीय महासागर में सबसे छोटा द्वीप मालदीव हो जाएगा, यहाँ पे पहला विकल्प सही हो रहा है। बीस नंबर जो प्रश्न देखिए कि संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो संसद की लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं वह लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, तो तीसरा विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखिए इक्कीस जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक संस्था नहीं है? निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक संस्था नहीं है? तो कर्मचारी चयन आयोग, यहाँ पे जो दूसरा विकल्प हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है, संवैधानिक संस्था जो है कर्मचारी चयन आयोग नहीं है। इसके बाद देखिए बाईस जो प्रश्न है कि राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में कौन भाग लेते हैं? तो राष्ट्रपति के चुनाव में संसद के जो दोनों सदनों और राज्य विधानसभा के सभी निर्वाचित जो सदस्य होते हैं वह राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। ठीक है, तो पहला विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखा जाए तेईस नंबर प्रश्न पे कि वातावरण में प्रदूषकों की सांद्रता को मापा जाता है। वातावरण में प्रदूषकों की सांद्रता को पार्ट पर मिलियन पर मापा जाता है। तो यहाँ पे विकल्प देखें तो दूसरा सही हो रहा है। याद करना होगा कि वातावरण में प्रदूषकों की जो सांद्रता होती है उसको मापने के लिए पार्ट पर मिलियन होता है।
इसके बाद देखिए चौबीस प्रश्नों को। चौबीस प्रश्न है कि लाल रंग की रोशनी में हरे रंग के पत्ते वाले पौधे कैसे दिखेंगे? लाल रंग की रोशनी में हरे रंग के पत्ते वाले जो पौधे होते हैं वह कैसे दिखेंगे? तो वह काला दिखेंगे। यहाँ पे जो विकल्प दूसरा होगा यह सही हो रहा है। इसके बाद देखिए पच्चीस प्रश्न है कि तटीय मैदानों और उत्तरी उत्तर भारतीय मैदान में उत्कृष्ट मिट्टी के प्रकार कैसे होते हैं? तो मिट्टी जो होते हैं वह जलोढ़ होते हैं, इसलिए यहाँ पे जो चौथा विकल्प होगा ये सही होगा। अगला प्रश्न देखिए छब्बीस, छब्बीस जो प्रश्न है बहुत अच्छा प्रश्न है कि प्रति व्यक्ति आय मापने के लिए निम्न में से किस फार्मूला का इस्तेमाल किया जाएगा? तो किस फार्मूला का इस्तेमाल किया जाएगा प्रति व्यक्ति आय नापने के लिए? तो चौथा विकल्प यहाँ पे सही होगा, राष्ट्रीय आय बटा में कुल जनसंख्या। राष्ट्रीय आय बटा में कुल जनसंख्या जो होगा यहाँ पे विकल्प चौथा सही होगा। इसके बाद देखिए सत्ताईस नंबर प्रश्न पे, यहाँ पे जो सत्ताईस प्रश्न है कि भारत में अंग्रेजों के लिए फ्रांसीसी चुनौती निम्नलिखित में से किस युद्ध के बाद समाप्त हो गई थी? तो यहाँ पे जो विकल्प जो तीसरा हो रहा है वांडीवास का युद्ध, यह बिल्कुल सही हो रहा है, वांडीवास के युद्ध के बाद जो है यह समाप्त हो गई थी। अगला प्रश्न देखा जाए तो अट्ठाईस प्रश्न देखिए, अट्ठाईस प्रश्न है कि पीवीसी किसके बहुलीकरण के बाद गठित होता है? पीवीसी किसके बहुलीकरण के बाद घटित होता है? तो विनाइल क्लोराइड के बाद घटित होता है। तो विकल्प यहाँ पे चौथा सही हो रहा है। उनतीस प्रश्न देखा जाए तो भाषा के आधार पर निम्नलिखित में से किस राज्य का गठन हुआ है? भाषा के आधार पर निम्नलिखित में से किस राज्य का गठन हुआ है? तो आंध्र प्रदेश का गठन हुआ है। दूसरा जो विकल्प हो रहा है यहाँ पे सही हो रहा है। तीस प्रश्न देखिए कि अपचयन जिसको रेडॉक्स अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है उसे क्या, उसमें क्या होता है? सुंदर सा ये प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है हाइड्रोजन की वृद्धि होती है। रेडॉक्स अभिक्रिया जिसको अपचयन अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है उसमें हाइड्रोजन की वृद्धि होती है। यहाँ पे देखिए इकतीस प्रश्न है कि सिनेगॉग, सिनेगॉग निम्नलिखित में से किसका पूजा स्थल है? तो सिनेगॉग जो है यह यहूदी धर्मावलंबियों का पूजा स्थल है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगर बत्तीस प्रश्नों को देखें तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सुमेलित है, गलत विकल्प जो है यहाँ पे सुमेलित किया गया है। तो देखें तो यहाँ पे चौथा विकल्प सही होगा, विटामिन ई को रिकेटस के नाम से नहीं जाना जाता है। विटामिन सी का जो है स्कर्वी होता है, के से रक्तस्राव और ए से रतौंधी होता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे थर्टी थ्री तैंतीस प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ में लौह और इस्पात का कारखाना कहाँ पे स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में लौह और इस्पात का कारखाना भिलाई में स्थित है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। चौथा प्रश्न, यहाँ पे चौंतीस प्रश्न को देखा जाए तो बी ए सही सेंसेक्स कितने स्टॉक पर आधारित है? सुंदर सा प्रश्न है ये दोस्तों। तो ये तीस जो है तीस पर आधारित है, तीस नंबर पर, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। पैंतीस प्रश्न देखा जाए तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपात का वर्णन किया गया है? तो वह तीन सौ, आर्टिकल तीन सौ साठ में जो है वित्तीय आपातकालीन का वर्णन किया गया है। तो यहाँ पे विकल्प पहला सही हो रहा है।
छत्तीस प्रश्न देखा जाए तो रिफ्ट घाटी में भारत की कौन सी नदी बहती है? रिफ्ट घाटी में भारत की कौन सी नदी बहती है? तो ताप्ती नदी बहती है दोस्तों दोस्तों तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन सही हो रहा है। यहाँ पे सैंतीस प्रश्न देखा जाए तो टीकाकरण क्या है? सैंतीस प्रश्न देखा जाए तो टीकाकरण क्या है? तो यह जो है टीकाकरण कृत्रिम सक्रिय उपार्जित प्रतिरक्षा है। क्या है दोस्तों? तो कृत्रिम सक्रिय उपार्जित प्रतिरक्षा तंत्र है। अड़तीस प्रश्न देखा जाए तो अड़तीस प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित है? बहुत अच्छा सा ये प्रश्न है। तो यहाँ पे बात करें सही की बात करें तो कुचिपुड़ी जो हो जाएगा आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है, तो यहाँ पे पहला विकल्प सही हो रहा है। उनतालीस प्रश्न है कि राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की निर्वाचन की अवधि कितने समय के लिए होती है? तो वह होती है दो वर्ष के लिए होती है दोस्तों। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। और 40 प्रश्नों को देखा जाए तो 40 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से दो राजवंश थे जो खिलजी वंश से पहले थे? तो देखें तो यहाँ पे तीसरा हो जाएगा विकल्प से गुलाम और तुगलक वंश थे। कौन से दो राजवंश थे? तो गुलाम और तुगलक वंश थे जो खिलजी वंश से पहले थे। तो तीसरा विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तो आज की लेक्चर में हम लोग 40 प्रश्न किए। कैसा लगा आप लोग को लेक्चर ये जरूर comment करके बताइएगा। जितना हो सके आप लोग इस लेक्चर को शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ धमाकेदार प्रश्नों के साथ। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, ठीक है। तब आप लोग को दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।